आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये ब्लैक एंड वाइट कलर की बूटीज के अंगूठे वाली सॉक्स है यहां से डिजाइन मैंने इसमें चेंज किया है यहां का मैथर्ड आल्मोस्ट वैसा ही रहेगा जैसा कि मैं पहले बता चुकी हूँ लेकिन डिजाइन मैंने इसमें अलग तरीके से बनाया है यहां मैंने यह कंगूरे की लाइन बनाई है आप चाहें तो इसी में थोड़े फंदे एक्स्ट्रा करके एक बॉर्डर भी आप बना सकते हैं या तो आप करोशा से कर दें या आप इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं इसको मैंने 49 फंदों से बनाया है 49 फंदों से मैंने इसको शुरू किया है चार से पांच नंबर को यह आराम से आ जाएगा यह मैंने 49 स्टिच इसमें डाल के रखे हैं एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नों दस ग्यारा पारा तेरा चौदा पंद्रा सुला सत्रा अटारा उन्निस बीस इकेस बाईस तेईस चौईस यह 49 फंदे हो गया हमारे अब हम इन में सबसे पहले यह डिजाइन डालना शुरू करेंगे पहली सलाई हम यह उल्टी सलाई है हमारी तो इसको हम पूरी उल्टी बुन लेंगे क्योंकि यह डिजाइन हमारा सीधी सलाई से बुना जाएगा तो हम दूसरी सलाई से यह डिजाइन शुरू करेंगे तो हमारी लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए यह देखिए यह उल्टी बुनते हुए पूरी यह सलाई मैंने कम्प्लीट कर लिए अब यहां से हम दूसरा धागा लगाएंगे अब हम यह वाले कलर से सेकिंड कलर से इसके बुनेंगे पहला फंदा हम बिना बुना लेंगे तीन फंदे वाइट से बुनेंगे एक फंदा बिना बुना लेंगे तीन फंदे वाइट से बुनेंगे इसी तरह से यह सलाई पूरी कम्प्लीट करेंगे हम अब उर्टी सलाई पर आ जाएंगे उर्टी सलाई पर हमें कुछ नहीं करना है जो फंदे हमने बिना बुने लिए हैं उनको हमें बिना बुने लेना है और जो फंदे हमने बुने हैं उनको हमें बुनना है यह फंदा बिना बुना लेंगे यह तीन फंदे हम बुन लेंगे एक फंदा बिना बुना लेंगे तीन फंदे बुन लेंगे इसी तरह से हम यह वाली सलाई कंप्लीट करेंगे इंदे की दो सलाई हमारी यह वाइट कलर से कंप्लीट हो गई है अब हम ब बीच वाला फंदा यहां वाला यह फंदा हमें बिना बुना लेना है तो हम दो फंदे पहले ब्लैक से बुन देंगे यह फंदा बिना बुना लेंगे यह तीन फंदे ब्लैक से बुनेंगे यह वाला फंदा बिना बुना लेंगे यह तीन फंदे हमें बुनने है और यह वाला पुरे दिजाइन में पूरे दिजाइन में पूरे दिजाइन में इस तरह से हम यह सलाई कम्प्लीट कर लेंगे तीसरी सलाई है यह हमारे डिजाइन की दो दो सलाई हम दोनों कलर से बनाएंगे पहले हमने वाइट कलर से दो सलाई बनाएंगे अब हम बलेक से दो बनाएंगे उसके बाद फिर वाइट से श्रू करेंगे तीसरी सलाई करने के बाद चौथी सलाई में हमें वही करना है कि ब्लैक बुनने है और वाइट हमें बिना बुना लेना है दोनों कलर इसमें साथ में नहीं चलेंगे एक एक कलर से ही हम बुनेंगे यह दो फंद हमें बुनने हैं यह वाला फंद हमें बिना बुना लेना है इस सलाई को हम थे मैं synchronous कर लेने हैं या थे से मे दखिए हमारी 4 सलाई कन कर लेने हैं निष्ट है पहले हमने दो रख वाइट से बुनी और फिर रख ब्लेक साब यहीं हमें पूरा यहां से यहां तक जितना भी हमें यह बुनना है इसको हम इसी तरह से रिपीट करें इनी चार सलाईयों को रिपीट करते हुए हमें यह डिजाइन बनाना है देखिए जैसे हमने पहली सलाई बनाई थी यह वाला फंदा हम बिना बुना लेंगे तीन भंदे वाइट के ये वाइट आजाएगा, इसी तरह से बुनते हुए हमें जितनी हमारी लंबाई है उसको हम पूरा कर लेंगे, ये इस तरह से बुनते हुए हमने, ये चार सलाई रिपीट करते हुए, ये कम्पलीट कर लिया है, इसको आपको अपने पैर के हिसाब से, जहां से हमारा अंगु इसको इस तरह से नापले आप अपना पैर रखेंगे यहां से यहां ऐसे रखते हुए आप इधर देखेंगे इतना कम है अगर हम इसको उल्टा-उल्टा गुंते तो वह बहुत ज्यादा खिछता तो हमें और थोड़ा सा इससे कम रखना पड़ता लेकिन हमने इसको इतना र अब हमें इसमें दो या चार सलाई सीधे उल्टे की बुनाई में हम ब्लैक कलर से बना लेंगे हमारा वाइट कलर का काम इसमें खितम हो गया तो हम वाइट कलर को काट देंगे ब्लेक कलर से ही हम इसमें चार सलाई यह ब्लेक कलर से बनाएंगे सीधे उल्टे की बुनाई में यह बलकुल आप्शनल है आप चाहें तो इसको बनाएं और नहीं चाहें तो आप ना बनाएं में चाहे सीधे उल्टे की बनाई में यह बनाएंगे मों इस तरह से अपर हमें यहां अपर नहीं यहां यहां भरती हैly ने झांट रख सब़सgodी आप relevant और एकर हमें राइप का बना बनाना है , ठार नाछए बनाना है , अगर हमें लेफ्ट पंड माना है , थो हम लेफ्ट मान बनारें उन्हारा हरे तो हम इस तरफ इसद्टा बनाएंगे भूखके के लिए हमें सब्पे अ कर भूखकibly 18 फंदे हैं एक दो तीन चार पाँचे साथ आठ नो यह फंदे आप 17 भी रख सकते हैं 18 19 इसी के आसपास जितने आपका अपने पैर के हिसाब से इसमें 18 फंदे लिये हैं अब हमें सिर्फ यही 18 फंदे बुनने हैं बाकी फंदे हम नहीं बुनेंगे यही 18 फंदों की हमें 10 सलाई बनानी है दस सलाई यह 9 सलाई हम इसमें बना लेंगे यहाई दूसरी सलाई है इसी तरह से हम इसको आगे बुनते जाएंगे यहीं दिखिये हमने 18 फंदे बुनते हुए इसमें 9 सलाई कर ली हैं अब हमें इसमें फंदे गटाने हैं पहला फंदा के बिन बुना ले एक फंदा नियुकों जाना इक प्रीच करें बपलीट करमे हैं एक घटाना प्रीच चाहें लाद भीच करग। िकतर ऐसी तरह प्रीच है को है ःदेदेवले को जुखिए लिगदार ना। जाले लुखिए से सुनदा करना हैं वैसे भी आ जाएगा वह हमें अगर आगर लाप गटाना चाहे तो आप इस तरह से गटा सकते हैं कि अब ये शीदी सलाई कढ़िए आपके पहले लापू औह भिग बनली पेच उनलाह कि इती दसवी इंट सलाई हमारी ये इली चाहँ हो रहा है अभी एक सलाई और करेंगे बार वी आप अगर ये घटाना नहीं चाहते तो आप बारा सलाई इसकी कम्प्लीट करें और उसके बाद सारे फंदे जैस तरह से मैं अभी उतारूंगे इस तरह से एक ही फंदे के उपर से सारे फंदे उतार सकते हैं इसको थोड़ा सदागे को हम ऐसे पीछे की तरफ पकड़ देंगे ताकि ये वाला फंदा थोड़ा टाइट रहे फरस्ट वाला और ये पीछे के सारे फंदे इस फंदे के उपर से उतार देंगे अब यहां हम थोड़ा सा सिलाई के लिए धागा छोड़के इस धागे को काट देंगे और ये फंदा हम यहां से बुनके और इस धागे को भार निकाल देंगे दोड़ा सा कीचेंगे अब हमें इसको यहां से लेके यहां तक इसकी सिलाई कर देंगे अंदर की तरफ से इस तरफ से मोड़ेंगे और इतनी इसकी सिलाई कर देंगे इस वाले दागे से वहां बाद 11, 12, 13, 14, 15, 31 पंदे हैं हमारे ये अब हमें इसके यहां से घटाना शुरू करेंगे हम ये उंगलियों का पाठ हम बनाएंगे सबसे पहले हम 14 पंदे बुनेंगे 14 पंदे हमने ये बना लिए अब हमें यहां पर बीच में तीन पंदे का एक फंदा करना है हम लेंगे यहां से इस तरह से लेंगे और इधर से घुमा के लेके और तीसरा पंदा भीच में लेंगे यहां तीन पंदो का एक फंदा करना है यह यहां हमारा तीन पंदो का एक फंदा हो गए अब 14 पंदे हमारे लास्ट में बचेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा यह हमाई पहली सलाई हो गई, अब दूसरी उल्टी सलाई पूरी उल्टी बना लेंगे यह उल्टी सलाई हमने कंप्लीट कर ली, अब हम फिर से सीधी सलाई पर हैं, इस बार हमें जो हमने 14 फंदे बुने थे, इस बार हमारे एक फंदा घट गया तो हमें 13 फंदे बुनने हैं, तीन, चार, पांच, चे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, तेरा फंदे ह कर 10फंदे बुनालीब यह देखिया, फंदे हम यहार में पहले घटाया थाह सकतु empire यह तरफ से 2फंदे बंत भीचें आज़ाए यह तरफ से 3फंदे का एक पंदा कर चाहिए इधर से सीधा बुनते यह तर आट सीधा भीचें 2 फंदे लिए, तो पाल कर पिचेंद्दे ब करने ऑगली बार हम 12 बुने फिर 11 सलाई करनी है जिस तरह से हमने यहां 12 सलाई की 12 12 सलाई हमें यहां करनी हैं तीन सलाई हो चुकी हैं वह हैं के बारा कर सकते हैं आप गयारा भी कर सकते हैं वारा की ज livestock आप तेरा की जग आप 13 की जगाते हैं एक सलाइच कम या ज्यादा हो जाए तो उससे ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा इस तरह से यह घटाते हुए आप इसको कम्प्लीट करेंगे दिखिए अब हमारी 11 सलाई कम्प्लीट हो चुकी है बारा करनी थी है हमें यहाँ अब हम बारीवी सलाई की हाफ बुनेंगे नौ फंदे हमारे के इधर रह गए नौ फंदे इधर है और बीच का फंदा यह एक यह है तो हम बीच का फंदा भी इसी तरह बुन लेंगे और इन फंदों को हम ऐसे डबल करके बंद कर देंगे यहां से हम यह फंदा इधर एक्स्ट्रा है तो यह इधर से हम पहली बार में हम दो फंदे लेंगे एक फंदा हम इधर से लेंगे तीन फंदों का एक फंदा करेंगे पिछे का एक आगे का फिर दो फंदे का एक फंदा करेंगे ज्यादा डीला नहीं रखेंगे इसको इसतरा से इस ते इस तरह से हम यह सारे खंदे बंद कर लेंगे यहां से यहां से यहां से यहां से सिलाइगे यह देखिए यह कम्प्रीट करके इस तरह से हमने इसको यहां से यहां तक सीलेंगे पहले और फिर यहां से यहां तक सील लिया और उसके बाद यहां से यहां तक सुई से हमने इसको सील दिया अब हम इसको सीधा करेंगे अब आप चाहें तो आप इसको आइसी तरह से पहन ले और यह चाहें तो आप इसमें करुश्या से यहां एक कंगूरी बना दे यह हम बनाएंगे इस तरह से एक दो या तीन इस तरह चैन बनाएंगे और जहां से हमने यह लिया था उसी में हम सिंगल क्रोशे बनाएंगे और यह एक चैन छोड़के दूसरे में हम इसको बन कर देंगे इस तरह से यह कंगूरी बनती जाएगी एक दो तीन पिर हम यहां से लेंगे इसे यहां से भी हम इसको ले सकते हैं और यहां से भी ले सकते हैं जैसे आप कंफुटिबल हो इस तरह से और फिर यह एक चैन के दूसरे में इसके बाद फिर से तीन चेन और उसी होल में इसको सिंगल क्रोशेर पर यहां एक चेन छोड़के दूसरे में इस तरह से हम इसके कंगुरी बनाएंगे यह देखिए यह एक दम बिल्कुल परफेक्टली बन के तयार हो गया है यहां से इस तरह से हम उठा गया है अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें थैंक करें ख finances यहां बसित्य करेंगे अटाइब करें तो प्रण रचे ये यृह एंक। इस गिजर करें जा हैं इस टाई यह जिया वगले हैंता है यह वीद पहीं है उईसके का अशिसे